जय हिंद साथियों, कल हुए बिहार फॉरेस्टर के एग्जाम में हुई धांधली के खिलाफ बहुत से छात्रों के द्वारा जबरदस्त प्रदर्शन किया गया। दो तीन सेंटरों पर आंसर वायरल होने की खबर मिली, जहां छात्रों के द्वारा जोरदार प्रदर्शन किया गया, यहां तक कि सड़क को भी जाम कर दिया गया। तो चलिए पेपर के माध्यम से आपको पूरा मामला समझाते हैं, आखिर ये सब हुआ कैसे। फॉरेस्टर की परीक्षा से पहले उत्तर वायरल होने के चर्चे। बोले परीक्षार्थी, उत्तर परीक्षा से तीन घंटे पहले ही वायरल हो गए। उत्तर पत्रों की जांच कर अभ्यर्थियों के साथ इंसाफ करना चाहिए। पटना सीएसबीसी की ओर से रविवार को आयोजित फॉरेस्टर की परीक्षा के बाद वायरल उत्तर को लेकर परीक्षार्थियों ने आपत्ति जताई है। उनका आरोप था कि उत्तर परीक्षा से तीन घंटे पहले ही वायरल हो गए। इस संबंध में कई वीडियो भी सोशल मीडिया में वायरल होते रहे। रविवार को 236 पदों के लिए यह परीक्षा पटना सहित राज्य के अन्य केंद्रों पर आयोजित की गई थी। अभ्यर्थियों ने बताया कि पहले तो उन्हें वायरल उत्तर पर विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब वे परीक्षा देकर लौटे तो परीक्षा में आए प्रश्नों के उत्तर से मिलता जुलता वायरल उत्तर मिला। कुछ केंद्रों पर परीक्षा हॉल के भीतर ही छात्रों ने सवाल उठाए। इधर मामले को लेकर अभ्यर्थियों में आक्रोश है और परीक्षा को रद्द करने की मांग की है। अभ्यर्थियों का कहना है कि कई उत्तरों का मिलना महज संजोग नहीं हो सकता। वायरल उत्तर पत्रों की जांच कर सीएसबीसी को अभ्यर्थियों के साथ इंसाफ करना चाहिए। तो परीक्षार्थियों का कहना है कि परीक्षा से तीन घंटे पहले ही उत्तर वायरल हो गए थे। इस पर आयोग को अवश्य जांच करनी चाहिए। ये लाखों छात्रों के भविष्य का सवाल है। फर्जीवाड़े का ग्राफ बिहार में बढ़ता जा रहा है। हर एक एग्जाम से पहले उत्तर वायरल होते आ रहे हैं। ये कोई नई बात नहीं है बिहार में। तो इस वीडियो के माध्यम से आयोग से कहना चाहता हूं कि इसकी जांच अवश्य करें और दोषियों को सजा अवश्य दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आयोग तक मेरी बात पहुंच सके। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।